Mulla Ki Sujh Bujh. पाठ प्रवेश। सूझबूझ या समझदारी द्वारा ही बड़ी से बड़ी मुसीबत या समस्या का हल ढूंढा जा सकता है। मुल्ला नसीरुद्दीन बहुत ही चतुर तथा बुद्धिमान थे। यह पाठ उनके बुद्धि कौशल का चित्रण कर रहा है। यह किस्सा बहुत पुराना है। मुल्ला नसीरुद्दीन अपनी सूझबूझ के लिए लोगों में जाने माने व्यक्ति बन चुके थे। पर मुल्क के बादशाह और प्रधानमंत्री उनके बारे में कुछ खास नहीं जानते थे। एक दिन मुल्ला नसीरुद्दीन एक शहर में गए। वहाँ उन्होंने सड़क के किनारे बने एक ढाबे में तीन उबले अंडे खाए, पर जब जेब में हाथ डाला तो उनकी जेब खाली थी। उन्होंने वहाँ के मालिक से माफ़ी मांगी और अगली बार शहर आने पर कीमत चुकाने का वादा किया। मालिक ने बेफिक्री से जवाब दिया।
अरे, कोई बात नहीं। तीन अंडों की कीमत ज़्यादा नहीं है। जब भी इस ओर आओ, दे देना।
सात आठ महीने बाद नसीरुद्दीन फिर उसी शहर में आए। उन्हें तीन अंडों वाली बात याद आई और वे ढाबे के मालिक का उधार चुकाने के लिए उस जगह पहुँच गए। उन्होंने कहा,
जनाब, मैंने आपके ढाबे पर सात आठ महीने पहले तीन अंडे खाए थे। अब आपको उसकी कितनी कीमत चुकाऊं?
मालिक ने काफ़ी देर तक हिसाब लगाकर बताया।
ज़्यादा नहीं, तीन अंडों के लिए तीन सौ रुपए दे दीजिए।
नसीरुद्दीन तो एकदम जैसे पहाड़ से नीचे आ गिरे। वे बोले,
अरे जनाब, शायद आपको समझ नहीं आया। मैंने सात महीने पहले केवल तीन अंडे खाए थे।
ढाबे का मालिक बोला।
मुझे ठीक समझ आया है, तुम ही नहीं समझ पा रहे हो। अगर तुमने ये तीन अंडे नहीं खाए होते तो इनसे तीन मुर्गियाँ पैदा होती। सात महीने के अंदर एक मुर्गी कम से कम सौ अंडे देती और तीन मुर्गियाँ तीन सौ अंडे देती। अगर इन तीन सौ अंडों से भी चूजे निकल आते तो तुम ही बताओ कि उसकी क्या कीमत मिलती।
नसीरुद्दीन उसकी बातों से सहमत नहीं थे। उन्होंने इतना दाम देने से इनकार कर दिया। इस बात पर उसने मुल्ला पर मुकदमा कर दिया। मुकदमे की सुनवाई के दिन बार बार पुकार होने पर भी नसीरुद्दीन पेश नहीं हो रहे थे। तब बादशाह ने कहा,
अब उन्हें कड़ी से कड़ी सजा दी जाएगी।
उन्हें बुलाने के लिए दरबार से आदमी भेजा गया। तब कहीं नसीरुद्दीन एक करछी उठाए गिरते पड़ते परेशान से पहुँचे। उन्हें देखते ही बादशाह ने कहा,
तुम जुर्म करने के बाद भी कानून की गिरफ्त से बचने की कोशिश कर रहे हो?
नहीं जहांपनाह, ऐसा मत कहिए। दरअसल मैं काम में बेहद मशगूल था। मैं अपने पड़ोसी के साथ मिलकर दो बीघा ज़मीन पर गेहूँ उगाता हूँ। कल गेहूँ की बुआई है। बोने से पहले हम लोग गेहूँ के बीज भून रहे थे, इसलिए मुझे देर हो गई।
बादशाह, मंत्री और सभा में बैठे सभी ज़ोर ज़ोर से हंसने लगे। बादशाह बोले,
तुमसे बड़ा बेवकूफ़ इस दुनिया में कौन हो सकता है? भुने हुए बीजों से भी कहीं अंकुर निकल सकते हैं।
अगर भुने हुए बीजों से अंकुर नहीं निकल सकते तो क्या उबले हुए अंडों से चूजे निकल सकते हैं? यह भी बता दीजिए हुजूर।
नसीरुद्दीन की दलील के सामने सब भौचक्के हो गए और ढाबे के मालिक की मुल्ला को ठगने की ख्वाहिश दबी ही रह गई। बादशाह सलामत ने मुल्ला को बाइज्जत बरी कर दिया तथा ढाबे के मालिक को दीवाने खास का समय बर्बाद करने के कारण जुर्माना देना पड़ा।